Good evening friends, Abhyuday academy के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं आशुतोष मिश्रा आज आपके सामने उपस्थित हूँ, जो कि सर्वे चल रहा है हमारा abhyuday academy पर उनहत्तर हज़ार के थर्ड काउंसलिंग से रिलेटेड कि जनरल में कितने ऐसे अभ्यर्थी हैं, किन उनका गुणांक क्या है, ओबीसी में ऐसे कितने अभ्यर्थी हैं, उनका गुणांक क्या है, और लगभग एक पॉइंट पे कितने स्टूडेंट्स आ रहे हैं जनरल, ओबीसी, एससी, एस और पीएच, इनका सबका सर्वे चल रहा है। आप लोग जो है इस वीडियो के नीचे कमेंट के माध्यम से अपने अपने कैटेगरी और अपना नंबर जो, जो कि आपका गुणांक कितना है और अपना नाम और अपना जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है या ज़िला है जो भी, उसको जो है नीचे कमेंट के माध्यम से बताएँ। और आज जो है हमारा शाम तक सर्वे कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद हम लोग जो है आज शाम को या कल सुबह जो है जारी कर देंगे जो कट ऑफ होगी, जो आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगी, जो कि सर्वे पे डिपेंड होगी और हंड्रेड परसेंट श्योर होगी कि कट ऑफ लगभग उतनी ही जाएगी। थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, बाकी जो कट ऑफ होगी लगभग उतनी ही रहने वाली है, क्योंकि हज़ारों संख्या में लगभग स्टूडेंट्स सर्वे में शामिल हैं। और आप लोग भी जिनका जो है, जो लोग नहीं अभी तक देखे हैं abhyuday academy, वो लोग भी जो है जल्द से जल्द अपना अपडेट दें, अपने बारे में जो है अपना गुणांक बताएँ, अपना नाम बताएँ और अपने डिस्ट्रिक्ट बताएँ और अपना कैटेगरी एक साथ ही लिखकर नीचे कमेंट में भेजें। और उस जैसे देख लेते हैं हम लोग कि ओबीसी में, ओबीसी का ये जो है, है sixty six point seven three seven three, एक पे दो लगभग, फिर सेवन फोर सेवन टू पे लगभग चार स्टूडेंट हैं, फिर sixty six point seven one पे लगभग छः स्टूडेंट, सात स्टूडेंट हैं। तो इस तरह करके आप लोग जो है देखेंगे कि एक एक पॉइंट पे कितने स्टूडेंट होने वाले हैं, इस हिसाब से हम लोग देखेंगे कि कितना जो है आपका अगर सीट मिलेगी तो ओबीसी की कितनी कट ऑफ जाएगी नीचे और जनरल की कितनी नीचे जाएगी, एससी की कितनी नीचे जाएगी और पीएच की कितनी नीचे जाएगी। पीएच में सिर्फ ओएच ही कैंडिडेट बचे हुए हैं और जैसा कि न्यूज़ में आ रहा है कि उनको एक परसेंट मिल सकता है। अगर उनको एक परसेंट मिल जाता है तब तो और अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात होगी, क्योंकि उनको एक परसेंट मिलने पर आपका गुणांक बहुत ही नीचे जाएगा। और वैसे तो लगभग हंड्रेड सीट लगभग काउंसलिंग में मिलेगी ही मिनिमम। तो आगे देखते हैं हम लोग, ये देखिए आपका ओबीसी का जो है कैंडिडेट हैं सारे, जिनका जो है गुणांक है, गुणांक वाइज।
और आप लोग भी अपना जितने ओबीसी हैं और जो भी एससी कैंडिडेट हैं वो भी अपना कमेंट के माध्यम से बताएँ कि कितना क्या उनका गुणांक है और इस सर्वे में भाग लें आप लोग। और उसके बाद शाम तक या कल सुबह आपको जो है कट ऑफ देखने को मिल जाएगी abhyuday academy के द्वारा। और ये आपका एससी का जो है कट ऑफ है, मतलब एससी का जो है जितने लोग ने भेजा है उनके हिसाब से जो है लिस्ट तैयार की गई है। उसके बाद पीएच की बात करते हैं। पीएच में भी जो भी कैंडिडेट ने अपना डिटेल भेजा है उन लोग की बात करते हैं, वो लोग जो है उनका डाटा मिला है तो वो भी कैटेगरी वाइज अपना देख लें और अपना जो है भेजें कैटेगरी, नाम, डिस्ट्रिक्ट और कितना उनका गुणांक बन रहा है, ये चार चीज़ वो कमेंट में भेजें ताकि मैं पूरी लिस्ट तैयार कर सकूं जनरल, ओबीसी, एससी और पीएच की, और कितने स्टूडेंट हैं उनको मैं उसी हिसाब से मैं कट ऑफ तैयार कर सकूं। तो आप लोग देख रहे हैं ये पीएच कैंडिडेट हैं, तो स्टूडेंट की संख्या ज़्यादा है, किसी में भी ऐसा नहीं है कि कम है। पीएच का तो मान लीजिए थोड़ा कम मिनिमम तक गया हुआ है, लेकिन और सब में देखेंगे कि आपकी एक एक पे लगभग, अगर एससी ही देख लीजिए तो एक एक पे लगभग दस-दस स्टूडेंट हैं मिनिमम। और ये एवरेज हम लोग को निकाल के उसी हिसाब से मैं कट ऑफ आपको जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ होगी वो बताऊंगा। और इस तरह गलत सही कट ऑफ बताने से कोई मतलब है नहीं, और आप लोग भी उसमें भ्रमित होते हैं। तो सर्वे के हिसाब से हम लोग बताएंगे कि कितना क्या कट ऑफ जाएगा। तो thank you. आज हमारा जो वीडियो है यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग को नेक्स्ट या शाम को हम लोग मिलेंगे फिर से, और वो भी नए अपडेट के साथ, एक्सपेक्टेड कट ऑफ के साथ। जय हिंद।